गुड मॉर्निंग एवरीवन उम्मीद है आप सभी लोग घर पे होंगे, सेफ़ होंगे और कोविड प्रोटोकॉल्स को फॉलो कर रहे होंगे। मुझे पता है कि ये डायलॉग काफ़ी पुराना हो गया है और रोज़ सुन सुन के आप परेशान हो गए हो, घर से बाहर निकलने को भी ढंग से नहीं मिल पा रहा है। लेकिन अभी थोड़ा सा कई सारे स्टेट्स में स्टार्ट भी हो गया कि धीरे धीरे सारी चीज़ें ओपन अप करी जा रही हैं, तो और कोविड केसेस भी कम हो रहे हैं, तो चांसेस हैं कि बहुत थोड़े से टाइम में आपका स्कूल वगैरह वापस से नॉर्मल तरीके से चालू होने चालू हो जाएगा और फिर हम जो हमारा जो इंटरेक्शन होगा वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर होगा। ऑब्वियसली ऑनलाइन ऑनलाइन वाले में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती ही है, फिर भी मैं आपको हमेशा बोलता रहता हूँ कि आप मुझे कभी भी अप्रोच कर सकते हो। आप लोगों में आप लोगों में से कई लोग अप्रोच करते भी हैं, लेकिन जो अप्रोच करते हैं उनकी जो संख्या है वो काफ़ी कम है। तो मुझे लगता है कि अभी आपको हेजिटेट होने की ज़रूरत नहीं है। कभी भी किसी तरह के कोई भी डाउट हो तो आप कभी बिल्कुल बेझिझक पूछ सकते हो, क्योंकि कोई भी पहले से किसी को तो आता है नहीं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं। तो अगर आप नया नया सीखते हो तो ऑब्वियसली डाउट्स तो आने ही आने हैं। अगर आप ढंग से पढ़ते हो तो आपको ज़्यादा डाउट्स भी आते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है और कभी भी आप मुझे अप्रोच कर सकते हो। बाकी टीचर्स को भी किसी भी तरह के सब्जेक्ट के लिए जो उनसे रिस्पेक्टिव जो सब्जेक्ट्स हैं उनके, उसके लिए आप ज़रूर अप्रोच कर सकते हो। बाकी आज का स्टार्ट करते हैं। कल तक लास्ट लेक्चर तक हमने जो पढ़ा था, लास्ट लेक्चर तक जो चीज़ें हमने पढ़ी थी वो सारी चीज़ें I hope clear हो गई थी। उसमें एक चीज़ मैंने ऐड करना आ, मैं भूल गया था, वो ये था कि किसी भी तरह के सॉल्वेंट की या फिर किसी तरह के सॉल्यूशन की या किसी तरह के सबस्टेंस की अगर आपको सॉल्युबिलिटी बढ़ानी है या फिर सेचुरेशन जो हो जा रहा है उसको वापस से अनसेचुरेट करने के दो तरीके हो सकते हैं। एक तो हमने टेम्परेचर वाला तो देखा ही था, टेम्परेचर मैंने बढ़ा दिया तो वो अनसेचुरेटेड हो जाता है, फिर वापस से सेचुरेट करने करने का हमें और ज़्यादा फर्दर वो सॉल्यूट मिला सकते हैं हम, ठीक है। तो इस तरीके से हम हमने ये देखा था कि सॉल्युबिलिटी बढ़ गई थी टेम्परेचर राइज करने से। और दूसरा एक और तरीका है कि आप सॉल्वेंट का वॉल्यूम बढ़ा दो, सॉल्वेंट की क्वांटिटी या सॉल्वेंट का वॉल्यूम बढ़ा दोगे तो ऑब्वियसली और ज़्यादा नया स्पेस क्रिएट हो जाएगा, नया स्पेस क्रिएट हो जाएगा तो और भी ढेर सारे पार्टिकल्स को उसके बीच में जगह मिल जाएगी वहाँ पे जाके सेटल होने की, ठीक है। तो ये दूसरा तरीका था जिससे हम सेचुरेशन को जो है हटा अवॉइड कर सकते हैं, अनसेचुरेट कर सकते हैं किसी तरह के एक सबस्टेंस को, एक, एक तरीके के एक सोल्यूशन को, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है concentration of a solution. Concentration of a solution ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से, इनमें से इस पे बेस्ड जो है क्वेश्चंस आ सकते हैं। आपको ये जो दिख रहा होगा इस स्लाइड पे जो चीज़ें दिख रही होंगी, इसी से आपको देख के एक आइडिया लग रहा होगा कि इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आ सकते हैं।
कह रहा है कि the concentration of a solution is the amount of solute present in a given amount of the solvent और सॉल्यूशन। अगर आपको याद हो तो लास्ट लेक्चर में हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था, दो बीकर्स लिए थे और दोनों में पचास पचास एम एल हमने वाटर डाल दिया था, इसमें भी पचास एम एल और इसमें भी पचास एम एल वाटर डाल दिया था, ठीक है। तो पचास एम एल जब दोनों में ही वाटर डाल दिया था और उसमें कितना नमक घुल सकता है वो हो गया नमक का concentration in the solution. In the same manner पचास एम एल पानी में कितना चीनी घुल सकता है वो हो गया चीनी का concentration in the water. I hope ये कंसंट्रेशन टर्म आपको समझ में आ गया होगा कि कंसंट्रेशन क्या है। किसी भी एक सॉल्यूट की क्वांटिटी किसी तरह के सॉल्वेंट की क्वांटिटी के अंदर कितनी है वो बताता है, वो उसकी एक तरीके से स्ट्रेंथ बताता है। तो the concentration of solution is the amount of solute present in a given amount of solvent और सॉल्यूशन। सॉल्वेंट ऑब्वियसली एक तरीके से सॉल्यूशन, सॉल्यूशन का जो मेजर पार्ट होता है वो सॉल्वेंट ही होता है, तो कई बार सॉल्वेंट के यहाँ पे सॉल्यूशन भी बोल देते हैं, तो वो चलता है। तो जो, जो ये डेफिनेशन हमने ये पढ़ा, इसी से ये आइडिया लग जाता है कि आखिर हम कौन से दो चीज़ों के बारे में डील कर रहे हैं। एक तो आइडिया लग रहा है कि दो चीज़ों के बारे में डील कर रहे हैं, और एक ये भी आइडिया लग रहा है कि किसकी क्वांटिटी किसके अंदर नापी जा रही है। ऑब्वियसली दोनों ही केस में हम क्वांटिटी के बारे में बात कर रहे हैं, अमाउंट के बारे में बात कर रहे हैं। तो वही कह रहा है concentration of a solution is equal to amount of solute in the solution upon amount of solvent in the solution. Obviously solvent का जो अमाउंट होगा वो ऑलमोस्ट सॉल्यूशन के बराबर होगा, अमाउंट सॉल्यूशन के, सॉल्यूशन के अमाउंट के बराबर होगा, या फिर amount of solute divided by amount of solution. वही सेम चीज़ें हैं ना, यही चीज़ें हमें, हम ऑलरेडी डिस्कस कर रहे थे कि सॉल्वेंट का जो अमाउंट होता है वो ऑलमोस्ट सॉल्यूशन के अमाउंट के बराबर होता है, क्योंकि जो भी सॉल्यूशन होता है उसमें मेजर पोर्शन तो सॉल्वेंट का ही होता है, तो हम ऑलमोस्ट दोनों को बराबर ले लेते हैं। आगे कह रहा है the concentration of a solution can be expressed as mass by mass, mass percentage और as mass by volume percentage. तो कंसंट्रेशन को दो तरीके से हम जो है, अ, एक्सप्रेस कर सकते हैं। एक तो मास ऊपर, ऊपर जो है मास के, अ, टर्म्स में हम, अ, उसको मेजर करेंगे अमाउंट को, और नीचे, नीचे भी मास के टर्म्स में ही हम उसको मेजर करेंगे। दूसरा तरीका क्या है, मास जो लेंगे सॉल्यूट का और हम वॉल्यूम लेंगे सॉल्वेंट का। तो वही कह रहा है mass by mass percentage of a solution. इसमें ऊपर भी जो सॉल्यूट था उसको भी, उसका भी मास लेना है, मास होता है किलोग्राम में या फिर ग्राम में, और नीचे मास ऑफ सॉल्यूशन होगा, ठीक है। ऊपर भी मास नीचे भी मास, लेकिन ऊपर सॉल्यूट का मास और नीचे सॉल्वेंट का मास इनटू हंड्रेड, ये परसेंटेज दिखा देता है। अगर हंड्रेड नहीं करते तो रेशियो दिखा देता, ठीक है।
और मास बाई वॉल्यूम, ऑब्वियसली ऊपर मास होगा और नीचे वॉल्यूम होगा, इसी का मतलब होता है मास बाई वॉल्यूम। अच्छा, अगर बोला होता वॉल्यूम बाई मास तो obviously volume by mass term exist नहीं करता है या फिर इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं होता है। लेकिन अगर वॉल्यूम बाई मास दिया होता तो ऊपर वॉल्यूम होता और नीचे हम मास लिखते। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, मास ऊपर दिया, मास पहले लिखा हुआ है फिर वॉल्यूम दिया हुआ है। इसका मतलब मास ऊपर होगा और नीचे होगा वॉल्यूम। और ऑब्वियसली ऊपर हम किसका, कि, कौन से टर्म लिखते हैं, सॉल्यूट के बारे में लिखते हैं। तो ऊपर सॉल्यूट का मास और नीचे सॉल्यूशन का या फिर सॉल्वेंट का वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड। हंड्रेड क्यों करते हैं? ताकि हमें परसेंटेज मिल सके। तो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। Separating the components of a mixture, ये भी क्लास सिक्स से आप पढ़ते आ रहे हो, ठीक है। तो क्लास सिक्स में बहुत बेसिक सा दिया हुआ था, वो बड़ा सिंपल सिंपल सा टर्म था। अभी हम थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाएंगे, उसके कंपेरिजन में तो एटलीस्ट थोड़ा बहुत तो एडवांस्ड है ही, ठीक है। तो separating, uh, the components of a mixture, obviously हम क्या, uh, मिक्सचर को ही सिर्फ हम सेपरेट कर सकते हैं फिजिकल मेथड से? तो आंसर है यस। क्या हम जो ट्रू सॉल्यूशंस होंगे, क्या मैं उसको, सॉरी ट्रू सॉल्यूशन कह रहा हूँ, एलिमेंट्स हो या फिर कंपाउंड्स हो, क्या मैं उनको सेपरेट कर सकता हूँ? ऑब्वियसली एलिमेंट्स को सेपरेट करने वाली बात ही नहीं आती है, लेकिन क्या कंपाउंड को मैं फिजिकल मेथड से सेपरेट कर सकता हूँ? तो आंसर है नहीं। उसके लिए हमें कुछ केमिकल मेथड्स यूज़ करने पड़ते हैं। तो जब कंपाउंड के बारे में बात कर रहे हैं, कंपोनेंट्स के बारे में बात कर रहे हैं मिक्सचर के, तो हम ऑब्वियसली मिक्सचर्स के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। और वो कौन से मिक्सचर, वो चाहे होमोजेनियस मिक्सचर हो उसके भी बारे में बात कर लेंगे और हेट्रोजीनियस हो उसके बारे में बात कर लेंगे। कह रहा है the components of a heterogeneous mixture can be separated by simple methods like hand picking, sieving, filtration etcetera. Obviously ये चीज़ें हमने ऑल ये डिस्कस की हुई थी कि मिक्सचर्स को मिक्सचर ऑब्वियसली एक से एक से ज़्यादा सब्सटेंसेस का बनता है, तो उनको अगर फिजिकली, अ, हम, अ, सेपरेट कर लेते हैं तो वो ऑब्वियसली मिक्सचर, मिक्सचर ही होंगे जिनको हम फिजिकली सेपरेट कर पा रहे हैं। और अगर वो फिजिकली हम सेपरेट नहीं कर पा रहे हैं that means कि वो मिक्सचर तो नहीं होंगे, वो उसका मतलब ज़्यादातर चांस यही होगा कि वो एक कंपाउंड होगा, ठीक है। तो sometimes special techniques are use to separate the components of mixtures like, कौन-कौन से तरीके हैं? पहला तो एकदम बिल्कुल बेसिक मेथड्स कौन-कौन से थे, हैंड पिकिंग हो गया, सेविंग हो गया या फिर फिल्ट्रेशन हो गया। ये तो बिल्कुल बेसिक मेथड्स थे जो कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल मेथड्स हैं। ये इसमें जो, अ, इक्विपमेंट्स यूज़ होते हैं वो आपको घरों में भी मिल जाएगा, घरों में अगर नहीं भी मिलेगा तो आपको किसी भी नॉर्मल शॉप्स में भी मिल जाएगा। लेकिन कुछ स्पेशल टेक्निक्स के बारे में जब बात करते हैं तो उसके लिए हमारे पास स्पेशल सेटअप होता है, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं कि हर बार ही स्पेशल सेटअप हो। जैसे, अ, कई बार ऐसा हो सकता है कि बिल्कुल नॉर्मल सेटअप भी हो सकता है। जैसे अगर इवेपोरेशन के बारे में बात करें तो इवेपोरेशन जो है हम अपने घरों में करा सकते हैं। सेंट्रीफ्यूगेशन भी हो सकता है घरों में, फिर डीकैंटेशन भी हो सकता है घर में। सब्लिमेशन जो है ये एक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस हो जाता है, उसमें हमें अगर सब्सटेंस चाहिए तो एक स्पेशल एक प्रॉपर इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ती है। In the same in the same way centrifugation, chromatography, distillation and fractional distillation, ये सारे स्पेशल टेक्निक्स हैं। इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं, थोड़ा थोड़ा करके, मतलब बहुत ज़्यादा भी डिटेल में नहीं, बस इतना हमें आइडिया लग जाए कि इसमें प्रोसीजर क्या यूज़ हो रहा है, इसके पीछे का कंसेप्ट क्या है। इवेपोरेशन तो आपको ऑलरेडी पता है। इवेपोरेशन कब करते हैं? जब दो ऐसे सबस्टेंसेस हों, उनका बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंट हो, ठीक है, दो सबस्टेंसेस का मिक्सचर हो और दोनों के बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस हो और काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस हो, तो इवेपोरेशन के थ्रू जो है दोनों को बड़े आसानी से हम सेपरेट कर लेते हैं। कैसे? एक सब्सटेंस उड़ जाएगा, दूसरा सब्सटेंस बच जाएगा, जो बच जाएगा वो इजीली जो है दूसरे सब्सटेंस से उड़ गया, दूसरे सब्सटेंस से सेपरेट हो गया। कैसे? क्योंकि दूसरा वाला तो ऑलरेडी उड़ चुका था, तो ऐसे ही जो है दोनों सेपरेट हो गए। हाँ, अगर हमें दोनों सब्सटेंस को सेपरेट करके दोनों अलग अलग चाहिए तो उसके लिए भी हमें अलग स्पेशल सेटअप चाहिए होता है। तो इवेपोरेशन के बारे में क्या कह रहा है? This method is used for separating a volatile component, generally solvent, from a non-volatile component that is solute by heating the mixture. ठीक है, वोलेटाइल मतलब, वोलेटाइल मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं जो जिसमें बहुत तेज़ी से आग पकड़ लेता हो, जिसका प्रॉपर्टी ऐसा हो कि वो बहुत ज़्यादा जल्दी से उसके अंदर चेंजेस आ जाते हैं। ठीक है, तो जनरली सॉल्वेंट्स के अंदर बहुत ज़्यादा जल्दी से चेंज आते हैं। जैसे अगर हम नमक के बारे में बात करें, नमक को अगर पानी में घोल दिया हो आपने, तो अगर आप पानी पानी को और नमक से सेपरेट करना हो तो इवेपोरेशन करोगे तो सबसे पहले कौन सा चीज़ उड़ेगा? सॉल्वेंट उड़ेगा। सॉल्वेंट के फॉर्म में क्या है? वाटर। ठीक है, तो सॉल्वेंट एक तरीके का वोलेटाइल कंपोनेंट है। ठीक है, Example, ink is a mixture of a dye and water. Ink किससे मिलकर बना हुआ होता है? डाई मतलब कोई भी कलर, ठीक है, डाई मतलब समझ लो कलर, कोई एक ऐसा कलर है जो किसी दूसरे के ऊपर अगर लगा दो तो उसका कलर भी चेंज हो जाता है। तो जनरली डाई कई तरह के आते हैं, कुछ ऐसे परमानेंट भी कलर आते हैं जो अगर आपने एक बार कहीं पे लगा दिया तो वैसे ही का वैसे ही कलर रह जाता है। तो डाई और वाटर का मिक्सचर है जिसको इंक बोलते हैं। If some ink is heated in a dish the water evaporates and the dye is left in the dish. ठीक है, तो ये बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल था इवेपोरेशन का। Similarly we can separate a mixture of salt and water और sugar and water by evaporation. तो ये सिंपल सा मेथड है। एक चाइना डिश रखा हुआ है, ठीक है, चाइना डिश रखा हुआ है, उसके अंदर mixture of salt and water रखा हुआ है और उसका वायर गेज रखा हुआ है। एक वायर गेज क्या होता है, वो एक मैश टाइप का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। जैसे आपके घरों में चूल्हे के ऊपर रखने वाला ऐसे कुछ मैश टाइप का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, अलग से आता है वो चूल्हे के ऊपर रखने के लिए। तो इस तरह का मैश टाइप का स्ट्रक्चर होता है, उसके ऊपर इस पेट्री डिश बोल सकते हो या फिर चाइना डिश बोल सकते हो, इसको रखा जाता है। और नीचे सिंपली एक बर्नर होता है। ये बर्नर बिल्कुल उसी के तरीके का है जैसे आपके घरों में कभी अगर नॉर्मल लैंप वगैरह होता रहा होगा, जिस समय केरोसिन केरोसिन वगैरह वाला लैंप यूज़ करते थे, बिल्कुल उसी तरह का होता है। इसमें भी केरोसिन जैसा ही कुछ एक सबस्टेंस यूज़ किया था जिससे ये आग जलती है, ठीक है। तो ये तो हो गया इवापोरेशन का पूरा का पूरा तरीका। और इसमें बस वही है कि बॉइलिंग पॉइंट दोनों का डिफरेंट होना चाहिए और दोनों के बीच, दोनों के बॉइलिंग पॉइंट के बीच में डिफरेंस अच्छा खासा होना चाहिए, तभी हमें बड़ी ईजीली हम उसको दोनों ही सब्सटेंसेस को सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज इतना ही रहने देते हैं, बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you.